नमस्कार and welcome you all to StudyIQ। मैं हूं prashant dhawan. नाउ पिछले कुछ दिनों में लगातार आपने ये News बार बार सुनी होगी कि ईरान अटैक करने वाला है इजराइल को। हालांकि इसको लेकर कई लोगों ने रिपोर्ट्स पब्लिश करी कि 48 आवर्स में ये होगा, 52 आवर्स में ये होगा, बट अभी भी मैं आपको बता दूं ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं ये अपने कंट्री को कह रहे हैं कि इजराइल को ये अटैक करेंगे। ईरान का क्लियरली ये कहना है कि Israel must be punished for Syria embassy attack. जो सीरिया में ईरान की एम्बेसी थी उस पे अटैक ईरान बर्दाश्त नहीं करने वाला। नाउ इसके रिस्पॉन्स में अब इजराइल की तरफ से एक डायरेक्ट वार्निंग आ रही है ईरान को। ये लोग कह रहे हैं कि अगर ईरान ने अटैक किया तो उसके बाद इजराइल रिएक्ट करेगा और हम ईरान को अटैक करेंगे। नाउ ये बात तो कही है इनके विदेश मंत्री ने, मगर इजराइल के जो डिफेंस एक्सपर्ट्स हैं वो कह रहे हैं कि इजराइल इस पर्टिकुलर केस में हो सकता है कि दुनिया को पहली बार for the first time in the history of the world एक ईएमपी अटैक कैसा होता है ये दिखाए। यहां पे आप देख पाएंगे article, Israel could debut EMP bomb that destroy electricity if Iran launches attack. और मैं इसके बारे में लगातार कई दिनों से पढ़ रहा हूं। मेरा मानना है कि हाँ बिल्कुल ये हो सकता है। अगर ईरान जेन्युइनली अटैक करता है इजराइल को अपनी धरती से, एक मिसाइल अटैक हो सकता है ये, या फिर किसी और टाइप का अटैक ये करते हैं, बिल्कुल उस केस में इजराइल को एक ई बॉम्ब यूज करना होगा। ना ये ई बॉम्ब काम कैसे करता है, क्यों कहा जा रहा है कि एक बार ई बॉम्ब यूज हो गया तो वर्ल्ड वॉर थ्री का जो एक डर है ये बिल्कुल फैल जाएगा, ये मैं आपको समझाता हूं। देखिए, ई बॉम्ब या फिर जो EMP bomb जिसकी हम बार बार बात कर रहे हैं, इसकी फुल फॉर्म है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स बॉम्ब। इमेजिन करिए ईरान ने अटैक कर दिया इजराइल को, जो भी नुकसान करना था एक मिसाइल से, जो भी वो कर सकते थे उन्होंने कर दिया। फिर उसके बाद क्या होता है कि इजराइल से कुछ फाइटर जेट्स रवाना होते हैं ईरान की तरफ। इन फाइटर जेट्स के अंदर ई बॉम्ब्स हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स बॉम्ब्स, और ये EMP बॉम्ब्स ईरान पे ड्रॉप कर दिए जाते हैं। नाउ इन बॉम्ब से एक ऐसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स निकलेगी जो ईरान का पूरा जो इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड है इसको डिस्ट्रॉय कर सकती है। जो भी इलेक्ट्रिसिटी टावर्स हैं, जो मेजर ग्रिड है ईरान की, वहां से चिंगारियां निकल रही होगी। बहुत ही जल्द ईरान की मेजर सिटीज में इलेक्ट्रिसिटी गायब हो जाएगी। जो ईरान की न्यूक्लियर टेस्ट बैन साइट्स हैं वो काम करना बंद करने की, क्योंकि वहां पर भी ईरान को इलेक्ट्रिसिटी तो चाहिए ना। और साथ ही साथ आप देखोगे जो ईरान में बड़ी स्क्रीन्स हैं, टेलीविजन्स हैं, वो भी खराब हो जाएंगे। और इंटरेस्टिंग बात देखिए, मोस्ट प्रॉब्ली, मैं यहाँ पे मोस्ट प्रॉब्ली मुझे बोलना पड़ेगा क्योंकि मुझे पता नहीं कि किस तरीके से ये लोग EMP bomb ड्रॉप करेंगे, मगर मोस्ट प्रॉब्ली चांस है कि एक भी आदमी की मौत नहीं होगी और ईरान बिल्कुल थम जाएगा, ईरान रिस्पॉन्ड नहीं कर पाएगा। सडनली पूरी दुनिया देखेगी एक नए टाइप का अटैक जिसके अंडर EMP bomb के जरिए आप एक पूरे देश को पैरालाइज कर सकते हो, क्योंकि आज के समय आप इमेजिन कर सकते हैं एक कंट्री, उससे आप इलेक्ट्रिसिटी छीन लीजिए, जो उनका ग्रिड है वो काम नहीं कर रहा, जो उनके कंप्यूटर्स है वो काम नहीं कर रहे, बेसिकली आपने उस कंट्री को पैरालाइज कर दिया। ना मुझको यहाँ पर फिर से एक बात ऐड करनी पड़ेगी, कल को हाइपोथेटिकली स्पीकिंग इसराइल ये बॉम्ब यूज करता है और फेटेलिटी सामने आती है, कुछ नंबर सामने आता है कि इतने लोग मारे गए, आ, मैं उसके बारे में कंप्लीटली श्योर नहीं हूँ, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे आर्टिकल्स आप अगर देखोगे उसमें क्लियरली ये बात लिखी गई है, द बॉम्ब इटसेल्फ, जो EMP bomb Israel drop कर सकता है ईरान पर, डायरेक्टली ये लोगों को नहीं मारेगा, as it delivers an EMP pulse capable of taking out all electronic devices within as yet unknown radius, क्योंकि जितना भी रेडियस होगा पल्स का, उस रेडियस में जो भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस होंगे ये सब काम करना बंद कर देंगे। And while this means that most of Tehran's infrastructure could immediately cease to function, it could be the one ace that Israel has up its sleeve. और अगेन हमें पता नहीं है कि इसराइल ने किस हद तक इन बॉम्ब्स को डेवलप किया है, इनका रेडियस क्या होगा, बड़े स्केल पर जब ये यूज किए जाएंगे बॉम्ब्स तो ह्यूमन बॉडी पे क्या इंपैक्ट होगा, वी डू नॉट नो। तो आप एक बार को मान के चल सकते हैं, हो सकता है एक स्मॉल पॉसिबिलिटी है कि कुछ लोग मारे भी जाएं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। अब यहाँ पे आपका एक ऑब्वियस क्वेश्चन आएगा कि ये जो EMP बॉम्ब्स हैं, अगर मान लो हाइपोथेटिकली स्पीकिंग इसराइल यूज करता है, ये बिल्कुल एक गेम चेंजर होगा, तो क्या इंडिया के पास ऐसे ई बॉम्ब्स हैं? आ, देखो, मैं डिफेंस currentaffairs और जो डेवलपमेंट्स हैं इनको कई सालों से फॉलो कर रहा हूँ। 2013 से, 11 साल हो गए, 2013 से मैं सुन रहा हूँ ऐसे आर्टिकल्स काफ़ी बार अपीयर होते हैं फिर गायब हो जाते हैं, जहाँ पे लिखा होता है कि इंडिया डेवलप कर रहा है E bombs to paralyse networks. Same बात जो मैंने आपको बताई थी, जैसे ई बॉम्ब काम करते हैं, इंडिया इसको डेवलप कर रहा है, 11 साल हो गए हैं, कुछ ऑफिशियल इसके बारे में सुनने को नहीं आता। ऑलमोस्ट आप कह लीजिए जिस तरीके से इसराइल ने ना कभी दुनिया के सामने डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाया नहीं है इस ई बॉम्ब को, इंडिया भी बहुत सीक्रेटली इन सब चीज़ों को रखता है। हमने कभी भी, जैसे हम लोग अग्नि फाइव मिसाइल टेस्ट करते हैं और मिसाइल टेस्ट करते हैं, इसको कभी भी पब्लिकली टेस्ट करके यू नो अनाउंस नहीं किया गया कि हमारे पास ये एबिलिटी है। हाँ बिल्कुल, इस पर काफ़ी बार आर्टिकल्स आते रहते हैं कि क्या इंडिया एक ऐसा हाइपरसोनिक EMP मिसाइल बना देगा जो बिल्कुल हाइपरसोनिक स्पीड से जाएगा, जिसको रोकना बहुत ही मुश्किल होगा और चाइना को काउंटर करने के लिए हम इसको इस्तेमाल कर पाएंगे। वी डू नॉट नो। मुझे याद है आज से कई साल पहले, आई थिंक 9 साल पहले 2015 में, उस वक्त मनोहर पारिकर जी देश के रक्षा मंत्री थे, सरकार से जब पूछा गया था कि काली 5000 क्या एक EMP वेपन है, क्योंकि आज तक इस बात को लेकर एक प्रॉपर क्लैरिटी है नहीं कि काली 5000 आखिर है क्या, क्या ये एक EMP वेपन है, क्या ये एक अलग टाइप का वेपन है, इसके बारे में कोई ऑफिशियल जानकारी ना डीआरडीओ ने रिलीज करी है, ना कभी सरकार ने कुछ कहा है। सरकार से पूछो तो वो कहते हैं कि इससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन हम पब्लिक के साथ शेयर नहीं कर सकते, नेशनल सिक्योरिटी के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये सारी चीज़ें सीक्रेट रहे। तो क्या इंडिया के पास ऐसा वेपन है? अभी के लिए मुझको यही बोलना पड़ेगा, आई डू नॉट नो।
बाकी EMP अटैक्स के बारे में यूएस अपने आप में मैं कहूँगा सबसे ज़्यादा चिंतित देश मुझे दिखता है। इनका मीडिया इतनी बार लिखता है कि अमेरिका की जो पावर ग्रिड है ये एक EMP अटैक से हमें इसे बचाना होगा, कुछ हमें एक डिफेंस मैकेनिज्म डेवलप करना होगा कि कभी चाइना एक EMP अटैक करके हमको पैरालाइज ना कर दे। तो अगेन देखो, ये एक रियलिटी है, ऐसे बॉम्ब्स फ्यूचरिस्टिक बॉम्ब्स हैं, ये यूज हो सकते हैं ईरान और इसराइल के बीच में। कुछ मेजर डेवलपमेंट्स आती हैं तो मैं आपके लिए बाद में अपडेटेड वीडियो ले आऊंगा। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे पूछूंगा एक क्वेश्चन के इंडियन आर्मी को कि इंडियन आर्मी को इग्ला एस एयर डिफेंस सिस्टम मिल चुका है। आपको बताना है कि किस कंट्री ने इंडिया को प्रोवाइड किया है ये एयर डिफेंस सिस्टम, प्रोवाइड किया, खरीदा है हमने। तो बताइए कि किस कंट्री से हमने ये एयर डिफेंस सिस्टम परचेज किया है। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, रशिया, जापान, यूएसए या फिर जर्मनी। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, जो लोग सही आंसर देंगे कोशिश करूंगा क्योंकि कमेंट को मैं हार्ट दे दूं ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही उत्तर क्या है। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि StudyIQ के यूपीएससी कोर्स में एक स्पेशल ऑफर चल रहा है, जिसमें अगर आप ये कोर्स परचेज करते हैं तो आपको StudyIQ की तरफ से फिजिकल बुक्स भी डिलीवर की जाएंगी एट योर एड्रेस। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे पिन कमेंट में आपको ये लिंक मिलेगा, इस लिंक पर करो यहाँ पर क्लिक और आपके सामने फिर खुल जाएगा ये पेज। नाउ यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं StudyIQ का फ्लैगशिप यूपीएससी कोर्स। इस कोर्स के अंडर प्रीलिम्स से लेकर इंटरव्यू तक आपकी हेल्प करेगा StudyIQ, आपका प्रीलिम्स क्लियर हो जाता है तो मेंस के लिए आपको दिल्ली में इनवाइट किया जाएगा बाय StudyIQ। आप दिल्ली में रहोगे, आपका खर्चा StudyIQ उठाएगा, आपको वन टू वन मेंटरशिप दी जाएगी, everything will be taken care of. और अब तो देखिए बुक्स आपको दी जाती है बाय StudyIQ, जिनकी अपने आप में कॉस्ट सिक्स थाउजेंड रुपीज़ है। और जो यहाँ पर प्राइस लिखा है ना इस कोर्स का, ये कभी भी पे मत कर देना। सिंपली यहाँ पर कोड यूज़ करिए PD10 और आपको मिलेगा एक मैसिव सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ का discount, the maximum discount you can get. और थर्टी थाउजेंड रुपीज़ में आपको तीस महीने का ये कोर्स मिलता है। बेसिकली आप हर महीने का एक हज़ार रुपये पे कर रहे होंगे for your UPSC preparation. So use the code PD10 and save money. इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.